मेरे भाई का एक एक सॉलिट बेस जन्रेट की जाते है इस रीजन में हो, दोस्ती हो, यगांगत हो, ट्रेड हो, कल्चरल एक्स्चेंजेंजेंगें और वो जितना बन पड़ता है वो कोशिच भी करते हैं लेकिन अल्टिमेटली ये जो बरसरे अक्तिदार लोग होते हैं ये उनके ही हाथ में होता है आप सारी कोशिच कर ले वो एक वाक्या सारे कोशिचों पर पानी भेर देगा तो ये दरसल मैं समच्टा हूँ कि अवाम का हमारे हां भी फर्द बनता है कि ये प्रेशर इस्टैब पाकिस्तान का भी बता देता हूं इंगोस्तान का आपके ये जो टी-वी सीरियल से वह बहुत पॉपलर थे और मैंने भी बहुत देखें तो और कई लोगों से मैं मिलना ही असलिए चाहता था कि मैंने उनके सीरियल देखे थे इतने अच्छे लिखे हुए है इतने अच्छ वह पाकिस्तान में भी सड़कें वैसी होती है जैसे हमारे होती है तो मैंने तुम क्या समझें तो पाकिस्तान की सड़कें सीधी जननत जाती है यह हो नहीं है तो आप यह देखें यह लाई हमें डूने तरह है और बड़ी मतलब कभी-ज़ अफसूस भी हसी भी आती है इस वो छोटी बच्ची जो येलो कपड़े में जी मेरी बैंट सबसे पहले तो आप लोगों का बहुत सदे थेंक्यू के आप सारे हमारे पास आये जानने का मौका मिला आप लोगों के बारे में और मेरा सवाल आपसे ये है कि आपने बहुत सी बुक्स लिखी होंगी आपकी परस्नल फेवरिट क्या है आपकी फेवरिट बुक कौन सी है जो आप ही ने लिखी है वो मैं लिखने माला हूँ आपकी जिनके हाथ में जावेद साभी किताब है मेरी बहन लाल कपड़ो में संद्रफी कपड़ों जी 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 अरे बस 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 नहीं नहीं ये मेरी बहन मेरी बहन है मेरी बहन है मेरी बहन है मैं आपके सोशल पोलिटिकल प्रिफरेंसे जांता हूं लेकिन सारे के सारे सारे सावाल लेफ्ट विंग से हाई ये बाठ ठीक नहीं कितारे राइड विंग को भी को कुछ पूछियार है इसका प्रोस्से क्या होता है मैं को जहां पर भी कोई ख्याल आता है ये सोच आप उसका क्ई राफ बना लेते हैं ये आपको को बहुत सफिल इन जगा चाहिए होती है जहां पर बैठ के विखते हैं जैरली आपका राइटिं प्रोसेज कैसा है अच्छलिट, एक्छलिट. आप लोग आपस में बात कर रहोंगे, गाये नहीं, गाने से मुझे बिस्टरबन सोचाएं, कहीं भी, पब्लिक प्लेट में, कार में, प्लेइन में, रिस्ट्रों में, बीच पाट्रों में जहां बाते चल रही हैं, I can write there, वो प्रॉब्लम, यहां तक मेरी दूसरी शायरी, ज जब तक कि मुझे कोई ऐसा ख्याल मना आए, कि मुझे लगे, यह बात नहीं कही जए, यै यह बात इस तरह नहीं कही जए, तब तक मैं नहीं लिथ का है, वरना तो वो ही बात, जो सो आ लिखी गई, उसे एक सो बार लिखने का मतलब ningún कोई, तो वो एंगल अगर आजाए जहन में तो बहुत देर तक तो मेरे दिमाग में ही वो पकता रहता है डिवलप होता रहता है and then I sit down and write when I feel that there is enough material कुछ लाइने कुछ मिसरे आ गए दोर करके और होता ही है कि जब आप लिखना शुरू करते हैं तो नजन जो है या मजमून जो है वो एक हद तक तो आप उसे गाइड करते हैं और फिर वो आपको खेंची ले जाता है तो आपने जो नहीं सोचा था आप उधर चले जाते हैं जो उसका एकस्ताम आपके जहन में कुछ और सा लेकिन वो मजमून या मजमून या नहीं यहां खतम हो गए तो वो एक प्रोसेस है जो कि फिर एक थर्ड इस्टेर पर आता है जितना आपने सोचा था सब वो पेपर पर नहीं आता है उसमें कुछ और उबने लगता है तो इस एन इंट्रेस्टिंग प्रोसेस ये तो शाम तक निशिस्ट खत्म नहीं हो पाएगी मेरा आखरी सवाल है सवाल सुनने और पिर कईए कि हाँ ये सवाल आपने आखरी अच्छा पूछा है शाम को मुशारा लिए अजाद है आपकी जाद है मालिक आप हैस्वा ये एक सामने एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा के बारे मैं पूछा मैं बता जूँ ताकि ये सब बच्चे समझ जाएं ये बारे मुझे एक्सर लोग पूछते हैं कि ये आपके कैसे लिखिया तो आपको मैं बता जेता हूं ताकि आपको मालूम है कि ये कित्टे प्रोजेक काम है हुआ ये कि जब ये स्क्रिप्ट सुनी हमने सब लोगों ने पूरी यूनिट ने बैटके आटी बर्मन का बहुत बड़ा मुझे खॉल का उस पर बैटके तो जब खतम हुई तो मैंने कहा क कि एक सिच्वेशन थी वहाँ पर आपको पूस्ने गाना नहीं बताया है लेकिन वहाँ बहुत अच्छा गाना आ सकता है तो उनका नहीं नहीं इसमस्ट नहीं आ सकता अभी तो इनका मुलाकात भी नहीं कोई रुमेंस नहीं यह यहां गाना कैसे आएगा उते जलग विंड एक टून भी होती ही उस पर लिखना होता है तो आप टून थी नहीं इसलिए के सिच्वेशन ही नहीं थी तो उनका आप ही लिख लीगे हम तून बना लेंगे अगर पसंद तो तैप आया कि बुद को चार बजे मिलेंगे और ये था समीचर मैं बाहर निकला और भूल गया अब बुद के बारे में आप लोग जानते होंगे कि हमेशा आ जाता है तो वो आ गया तो अब मुझे दो बजे फोन आया कि सर चार बजे पहुंच जाएगा सब आ रहे हैं अब मुझे इस फोन से यादा है कि मैंने तो बड़ा दावा किया था मैं तो भूल गया और ये सब आरे तास ज्वास ये सब आरे इचने ते सामने को मेरी भूत लोगों के सामने नाग कटेगी तो मैं को मने लिखा ने तो आय वोग अल्मुस टेनराइज कि हाव विल आई के मैं तो वाइल आव द्राइवें रास्ते में मुझे आईडिया कि मैं कैसे बच सकता हूं इंबैस सब्सक्राइज से तो मैं एंटर हुआ सब बैठे थे अनिल कपूर और ये और वो तब तो मैंने का देखे मैंने तीन जिन बहुत संजीजी से सोचा इसके बाले में और मैं जो कुछ एकाद किया उसे मैंने रिजग कर दिया मैं अभी एंगल पर पहुचा हूं और वो मैं आ है तो आपको यह आइडिया अच्छा लगता हो तो बताईए तो आड़ी वर्मन ने का आइडिया तो इंट्रस्कें है काम करो यार एक अंतरा यहीं लिख दो अच्छा उसे मालूम चाहिए मैं एक घंके भर में बहुत अगल ये वक्स लगता है तो जिर घंके में गाना लि जिल में शुक्राजा करते हुए कि बज़िया मैं फिर उसने कहा कि ठीक है उसने सुना और वैसे ही गाने लगा जो ट्यून आप सुनते हैं एक में लिख गाने लगा और कहा ऐसे ही दो और तरे और लिख जो बस यहीं गाना होगा ये था मेरा सोर्स अफ इस्परेशन आखरी आखरी तीस सेकंड अरे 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 अर करेंगे कि अगले साल खुद शबाना जोया और फरहान अख्तर को भी लेकर आए यूट्यूब पर गुगली न्यूज देखने के लिए यूट्यूब डॉट कॉम की सर्च बार में गुगली न्यूज टीवी टाइप करें गुगली न्यूज के पेच पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए यूट्यूब पेच पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखवर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा